Hello friends, welcome to Deep art Madhuban. आज की वीडियो में मैं आप लोगों को dj पर लिखना सिखा रहा हूं। तो हमारे पास जो ब्रश है वो बारह नंबर का विशाल स्पेशल कंपनी का ब्रश है। आप लोग चाहें तो अदर ब्रश भी यूज कर सकते हैं। यदि आपको ये मिलता है तो काफ़ी अच्छा ब्रश होता है जिसको मैं यूज करता हूँ। और ये छोटे बाल का ब्रश है, बड़े बाल का भी ब्रश होता है जिसको ऑयल पेंट में यूज किया जाता है। और ये छोटे बाल का ब्रश है, इसको भी हम लोग ऑयल पेंट में यूज करते हैं। हाँ, इससे मैं लिखाई कर रहा हूँ। इससे फ़ायदा ये होता है कि छोटे बाल के ब्रश को हम लोग ऑयल पेंट और वाटर पेंट दोनों में यूज कर सकते हैं, लेकिन बड़े बाल के ब्रश को हम लोग सिर्फ ऑयल पेंट में यूज करते हैं, क्योंकि वाटर पेंट में यदि यूज करेंगे उसको तो उसके बाल जो होते हैं मुड़ने लगते हैं, सिकुड़ जाते हैं, तो वो वाटर पेंट के लिए अच्छा नहीं होता है। सिर्फ ऑयल पेंट के लिए वो अच्छा होता है। और हमारे पास जो पेंट है वह एशियन कंपनी का पेंट है। आप लोग चाहें तो अदर कंपनी का भी पेंट यूज कर सकते हैं, जैसे नेरोलक, बर्जर, ब्रिटिश इत्यादि। इस dj पर सबसे पहले हम लोग वाइट पेंट से पूरा लिख लेंगे और लिखने के बाद इसको हम कलर करेंगे। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। यदि आपको सच में पेंटिंग सीखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर three D letter, cut letter, diamond cutting letter, vivah painting इत्यादि प्रकार की वीडियो आप लोगों को मिल जाती है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे चैनल पर चेक कीजिए, आपको हर प्रकार की वीडियो मिल जाएगी जिसे आप लोग देखकर सीख सकते हैं। यदि आप लोगों का कुछ कमेंट हो, नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमें कमेंट कीजिए और हम आपको जवाब देंगे या उस प्रकार की वीडियो बनाकर आप लोगों को दिखाएंगे या आप लोगों को समक्ष लेकर आएंगे, जिससे आप लोग देखकर जल्द ही सीख पाएंगे। यदि आप लोगों को पेंटिंग सच में सीखना है तो कुछ बातों का आप लोगों को एकदम अच्छे तरीके से ध्यान देना होगा, जैसे कि कंटिन्यूटी। आप लोगों को लगातार लिखने की प्रैक्टिस करना होगा। ये नहीं कि एक दिन लिख लिया दूसरे दिन नहीं लिखा, नहीं, आप लोगों को घर पर प्रैक्टिस लगातार करनी होगी। रोज़ एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे।
आप लोगों को देना होगा पेंटिंग के लिए। और ब्रश जैसे अच्छी कंपनी का हो ना हो वो बाद की बात होती है। शुरुआती तौर के लिए आप लोगों को प्रैक्टिस बहुत मायने रखती है। और उसमें भी जो मेरा अनुभव है, लगता है कि जो कट लेटर होता है थोड़ा सा टफ लगता है, क्योंकि इसे जगह जगह से कट करना होता है। और जो राउंड लेटर होता है या चौकोर लेटर होता है उसे तो आप लोग कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग थ्री डी लेटर को बाद में देखेंगे, जैसे हम चौकोर लेटर बना लिए या कट लेटर बना लिए या राउंड लेटर बना लिए या डायमंड कटिंग बना लिए, उसे भी हम लोग चाहें तो थ्री डी लुक देकर आ, और अट्रैक्टिव कर सकते हैं। तो उसकी प्रैक्टिस आप लोग बाद में करिएगा। सबसे पहले आप लोग कट लेटर पर ध्यान दीजिए और डेली प्रैक्टिस कीजिए। वीडियो देखिए हमारे चैनल पर और अदर चैनल पर भी मिलेगी आप लोगों की वीडियो, और आप लोग जैसे देख कर सीखिए। मेरा ये मानना है कि आप हमारे चैनल से ही मत सीखिए, जहाँ से आपको अच्छा मिले वहाँ से आप सीख सकते हैं। हाँ, ये नहीं कि मैं सिर्फ अपने चैनल के बढ़ावा के लिए बोलूँगा, क्योंकि आप लोगों का बेनिफिट होना चाहिए। तो आप लोग सीखिए अच्छे तरीके से। और एडजस्टिंग भी बहुत मायने रखता है अक्षर की, कि जैसे हम किसी चीज़ को लिख रहे हैं, जैसे मान लीजिए मैं साउंड पर ही लिख रहा हूँ, तो इसमें लिखते लिखते अक्षर कम हो जाए या तो फिर ज़्यादा हो जाए, जगह कम हो जाए, इन सब बातों का ध्यान देना पड़ता है। हमें अक्षर के हिसाब से उसकी साइज़ बनानी पड़ती है। ये सब चीज़ आपको अनुभव से ही आएगा। आप देखते देखते धीरे धीरे सीख जाएंगे। तो मेरा ये मानना है कि आप लोग प्रैक्टिस लगातार कीजिए, कंटिन्यूटी यदि आप प्रैक्टिस रखेंगे तो आप सीख जाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। यदि आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी ही। कोई आपका हाथ पकड़ कर ये सोचिए कि सिखा दे एक दिन, दो दिन, चार दिन में, तो ऐसा कुछ नहीं है। समय लगता है, सालों साल समय लगते हैं, लोग प्रैक्टिस करते हैं। मैं भी किया हूँ और प्रैक्टिस के सिवा कुछ नहीं है दोस्तों। तो आप लोगों को प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। तो चलिए अब इसमें हम कलर लगाना स्टार्ट कर दिए हैं। तो जो छोटू लिखा है इस पर हम लोग येलो कलर लगाएंगे, येलो यानी पीला कलर। तो ये भी एशियन का पेंट है, इसको हम लगा दे रहे हैं। और लगाने के बाद हम डीजे पर कलर करेंगे और उसको कलर करने के बाद हम आप लोगों को दिखाएंगे कि पूरा लुक कैसा लग रहा है, dj ki likhai कैसी हुई है। एक बार आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो चलिए, ये हमारा तकरीब तकरीब कंप्लीट होने वाला है और इसको लगाने के बाद अभी हम dj पर कलर लगाएंगे। तो यदि फ्रेंड्स अभी तक आप लोगों ने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि मैं इतनी मेहनत करके आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूं तो आप लोगों का भी फ़र्ज़ बनता है कि लाइक कर दें। तो अब हम ऑरेंज कलर लेकर डी पर लगाना स्टार्ट कर दिए हैं। तो डी पर हम लोग जैसे आधा आधा लगाएंगे, आधा से भी कम रहेगा इसका। मान लीजिए हम लोग तीन हिस्सा बना लिए हैं तो ऊपर वाले हिस्से में लगा दे रहे हैं और नीचे से हम लोग ग्रीन वाला लगाएंगे। तो इसका लुक ऑटोमेटिक आप लोग देखेंगे चेंज हो जाएगा और काफ़ी खूबसूरत दिखेगा। तो इस तरह से आप लोग कलर दे सकते हैं, अदरवाइज अदर कलर भी दे सकते हैं। तो ये हमारा लिखाई कंप्लीट हो गया है। तो अब हम आप लोगों को पूरा लुक दिखाते हैं इसका कैसा लग रहा है, और आप कमेंट करके बताइए कि यह लिखाई कैसी हुई है। धन्यवाद।